फतेह पूर्जिला यह जिला उत्तर परदेश राजी का एक प्रमुक्वा एतिहासिक जिला है फतेह पूर्जिला के एक तरफ गंगा नदी वा दूसरी तरफ यह अमन नदीशे घिरा हुआ है दोस्तों अगर स्टर्ग पर दौर्टी गाड़ियों के नमबर प्लेट पर यूपी 71 लिखा हो तो समझ जाएगा कि आप फतेह पूर्जिला में दाखिल हो चुके हैं फतेह पूर्जिले का हेट कौर्टर आपिस फतेह पूर्जिला में मौजूद है और फतेह पूर्जिला परियाग राज मंडल के अंतरगत आता है लगबग 634 वर किलोमीटर में फैले फतेह पूर्जिला की कुलाबादी 2021 के जनगर्णा के अनुसार 26,32,000 के करीब है दोस्तों फतेह पूर्जिला अपने कई सारे पूरोसी जिलों के साथ अपनी सीमाए साजा करता है जिसमें उन्नाव जिला, कानपूर नगर जिला, हमेर पूर जिला, चित्रकूट जिला, कौसामबी जिला, बांदा जिला और राय बरेली जिला है अवा गमन की बात करे तो फतेह पूर जिला, सडक और रेल के माध्यम से देश के बड़े-बड़े सहरों के साथ अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है रेल मार्ग, फतेह पूर रेलबे स्टेशन यह रेलबे स्टेशन देली, गया, हवडा, मुगल सराय, कानपूर सेक्षन पर मौजूद है इस रेलबे स्टेशन में तीन प्लेटफोर्म मौजूद है और इस रेलबे स्टेशन की अस्थापना 1869 में हुई थी रेलबे स्टेशन का स्टेशन कोड FTP है और फतेशन रेलबे स्टेशन एलावाड डिविजन के अंतरगत आता है सडक मार्ग दोस्तों सडक रास्ते के मामले में फतेशन पूर सडक के नेशनल हाइवे संक्या दो से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है फतेशन पूर बसिस्टेंड इस जिले के मुख बसिस्टेंडों में से एक है यहां से आपको आज पास के पुड़ोसिय जिला और जिले के बड़े-बड़े सोरोक तक आपको बस सेवा मिल जाएगी दोस्तो फतेशन पूर जिला अपने परेटा कस्टलों के लिए भी काफी प्रसीध है रवर्स हजारोस हैलानी फतेशन की खूपशूर्ती को देखने के लिए यहां पर आते हैं तो आए दोस्तो इस बीडियो में हम आपको बताते हैं कि वो कौनसा परेटा कस्टल है जिसके बिना फतेप और जिला की खोपसूरती अधूरी है नमबर वन हजारी लाल का फाटक 1942 में अंग्रेजों को भगाने के लिए किये गए भाराच छोड़वा अंदोलों का मुख केंद्र बिंदु इशी शहर के चोक इस्तित हजारी लाल का फाटक था जिसमें बलिया के करनल भगवान सिंग ने 800 देशभक्त फोजियों के साथ इसी अस्थान पर कमान समा लिथी हजारी लाल फाटक तवी से जो है वो चर्चा में रहता है नमबर दू बादशाही बाग 1669 में मुगल बाजशा औरंग जेव ने अपने भाई साथ सूजा के साथ इूद करने का फैसला किया था जिसमें की औरंग जेव ने अपने भाई को पराजित कर दिया था इस खुसी में उन्होंने यहाँ पर विसाल उत्थान का निर्मार कराया इस उत्थान को बाजशाही बाग के नाम से भी जाना जाता है जिला मुख्याले से लगबग 15 किलोमीटर दूर इस्तित एक शाहर है बिन्दकी शाहर इस शाहर का नाम यहां के राजा बेनुकी के नाम पर पड़ा है सहिर जोदा सिंग अटाया और हिंदी शाहित के महान कवी शोहलाल दिर्वेदी का जन्म इसी बिन्दिका में हुआ था दोस्तों अगर आप उत्तर परदेश के प्राइमरी स्कुल में पढ़े होंगे तो यहां पर जो है एक बहुत ही अच्छा पोयम था कि सबसे मीठे मीठे बोल इसका जो रचईदा थे वो यही सोहलाल दिर्वेदी थे जिनका जन्मस्तान इसी बिन्दिकी में मौजूद है यह एक परकार का गाउं है जो की चड़हरा बिन्दिकी मार्ग पर इस्तित है ऐसा माना जाता है कि यहां पर साप और कुट्टे के काटे हुए मरीजों का शफल इलाज बावा जामदास के मंदिर में होता है नमबर पांच सीवराजपूर यह एक परकार का भी गाव है जो कि बिंदगी के निकट गंगा नदी के किनारे पर बसा हुआ है इस गाव में भगवान कृष्ण का एक मंदर भी मौजूद है ऐसा माना जाता है कि इस मंदर की अस्थापना मीरा बाई ने की थी दोस्तों सिच्छा की बात करें तो फते पूर जिला सिच्छा के मामले में उतना तो अच्छा नहीं है लेकिन फिर भी इस जिरे की साचर्दादर 58 परतिसत है यानि की फते पूर जिला के 58 परतिसत जो लोग हैं वो पढ़े लिके हैं जिसमें की पूरुस वह महिला दोनों सामिल है निवेदिका, सिंग गर्श कालेज, मातमा गादी, पीजी कॉलेज, ठाकोरी उराव सिंग महाबिद्याले, किरन सिंग महाबिद्याले ये सभी स्कूल वह कॉलेज इसी फते पूर जिला में मौजूद हैं दोस्तों फते पूर जिला में तीन तैसील वह च्छे बिधान सबा मौजूद हैं इसमें तीन तैसीलों में फते पूर, बिंदकी और खागा और छे बिधान सबा में जहानाबाद, बिंदकी, शदर, अयासा, हुसेन गंज और खागा मौजूद हैं दोस्तों उत्तर परदेस राज में इस्तीत फते पूर जिला के बारे में आपकी क्या राय है हमें नीचे कोमेंट करकर जरूर बताईएगा बाकी अगरे वीडियो आपको पसांद आया हो तो हमारे चनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिजेगा दोस्तों वीडियोस पुरा देखिने के लिए आपको दिल से शुक्रिया